तो हे ऐगाईज रो अप behaviour के पीछे भाई पता नी क्यों अभी पुलिस पड़े हुई है भाई अभी इसने कुछ भी नहीं किया एक भी बंदे को नहीं मारा फिर भी लेकिन भाई केस अगर होई चुका है तो क्यों ने किसी बंदे को मार लिया जाए ये बंदा रोड क्रोस कर रहा है चलो इसे मारते है तो भाई ये मेरे से पंगे ले रहा तो इसको एक हैड सोट पड़ चुका है मेरे पहरकाद और पुलिस वाला भी आ गया इसको भी मारूंगा गन निकाल लो पहले हाँ लाट से काम ने चलेगा ये ले फिर अरे वो बंदा फिर खड़ा हो गया अब भाई बड़ी वाली गन निकालने पड़ी है ये गन एक महीं मार देती है बंदों को अधर इस्टार ले लेता हूं ये वाला पर पुलिस की गाड़ी भी आ गी है तो गाड़ी से बचने के लिए तो है इसको निकलते हैड सोट गूना और यह आया बाहर एरे उसके अभी तो भाग नहीं पड़ेगा मुझे क्योंकि भाई मेरी हैल्थ कम है अभी मेरे को थोड़ी बहुत गोलिया पड़ेगी तो मैं मर जाओं मैं यह मैं उपर चड़ेगा फिर यह दोनों आ रहे है तो दूसरी जगह चलते हैं भाई यहां तो सेफ नहीं है इस वाई विल् अब कोई नहीं आ रहा है मैं से फाइट लेनी पड़ेगी है वह दोनों एक साथ फाइरिंग कर रहे हैं मैं अके रहा लग रहा है जीख नहीं पाँगा एक मर गया एक है और यह दूसरा भी खत्म है एक और आगा भाई यह खत्ब नहीं हो रहे हैं इसे भी मार दिया अग है फिरसे फाइरिंग और भाही बाहरा तो खदरनाक वाली पुलीस समय के वाल Cass опять कि यह वाली पुलीस भाई बहुत कदरनाक झाल झाल